प्यारे बच्चों नमस्कार, शुभ संध्या, सभी लोगों को नमस्कार, सभी लोगों का स्वागत है आपके इस प्यारे से dls education vidyakul परिवार में। तो सभी लोगों का स्वागत एवं अभिनंदन है बच्चों। आज मैं लेकर आ चुका हूं नाइन्थ में मैथ्स का बच्चों पार्ट एक से लगा के पार्ट तीन तक के सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि आपके लिए परीक्षा में एकदम वरदान साबित होने वाले हैं। पढ़ के जाइए बच्चों, पूरे के पूरे तीनों चैप्टर का रिवीजन मैं इन केवल 50 सवालों के माध्यम से एकदम बेहतरीन तरीके से करा दूंगा। इससे ज्यादा सवाल आपके नहीं पूछे जाएंगे नाइन्थ में पार्ट एक से लगा के तीन तक में। जो भी रहेगा, जैसा भी रहेगा, तरीका यही रहेगा, बस आपको पढ़ के जाना है और करके आना है, बस इतना सा काम करना है। तो बच्चों देरी ना करते हुए हम सवालों को स्टार्ट करेंगे, मस्त तरीके से पढ़ेंगे बच्चों, बस देखते जाइएगा शुरुआत से अंत तक। बच्चों कुछ ऐसा नहीं रहेगा जो आपको नहीं बताया जाएगा, विद कॉन्सेप्ट बताऊंगा बच्चे, बढ़िया ध्यान से देखेंगे, मस्त तरीके से देखेंगे बच्चों, एकदम बेहतरीन तरीके से देखेंगे, है ना। और क्वेश्चंस को पढ़ के एग्जाम देने जरूर जाएंगे, कभी भी जाएंगे तो इन क्वेश्चंस को अगर तीन चैप्टर पढ़ना है तो इन चैप्टर्स को जरूर पढ़ना है इस भैया क्लास को। तो चलो भैया देखते हैं आज का भैया क्या है पहला सवाल। निम्नलिखित में कौन सी अपरिमेय संख्याएं हैं? तो बच्चों संख्याओं के बारे में सुने होंगे तो वास्तविक संख्याओं के दो भाग होते हैं। क्या बच्चे? एक होती है वास्तविक संख्या, सभी लोग देखो भैया एक्सप्लेनेशन भी साथ साथ। वास्तविक संख्या, वास्तविक संख्या के दो भेद होते हैं, कौन कौन से? कौन कौन से? एक मान लो परिमेय हो गई और दूसरी हो गई क्या भैया, अपरिमेय संख्या हो गई, है ना। अब अपरिमेय संख्या क्या होती है, परिमेय संख्या क्या होती है? परिमेय संख्या जो अंश बटे हर के रूप में लिख दिया जाए, अंश बटे हर के रूप में लिख दिया जाए, मतलब अंश को मान लो पी क्यू, है ना, और भैया क्या हर के बराबर में कभी भी जीरो नहीं होता, मतलब भैया क्या क्यू हर, क्यू क्या होता है, हर होता है ना, तो हर के बराबर या Q does not equal to हमेशा जीरो होता है। अगर हर जीरो हो जाएगा तो वो जो संख्या का रिजल्ट हो जाएगा वो इनफाइनाइट देने लगेगा, ठीक है ना बच्चों, क्योंकि किसी भी संख्या के जीरो भाग होना संभव नहीं होते। अब आगे देखो अपरिमेय संख्या क्या होती है, ये पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिखी जाती, इसका कभी भी पूर्ण मान प्राप्त नहीं होता। पूर्ण मान मतलब क्या भैया, पूर्ण मान प्राप्त नहीं होता, ठीक है ना, पूर्ण मान प्राप्त नहीं होता। कैसे पता करते, जैसे दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, ये सब पूर्ण संख्याएं हैं। लेकिन अगर मैं कहूं कि two point four one six three two ऐसे चलता चला जाए तो क्या कह सकते हो क्या भैया कि ये पूर्ण संख्या है, या कोई संख्या निर्धारित कर सकते हो क्या? नहीं कर सकते निर्धारण। तो बच्चे ऐसी संख्याओं का हम जल्दी निर्धारण ही नहीं कर पाते हैं। जैसे क्या भैया गणितीय चिन्ह कोई हो गया, जैसे पाई हो गया, है ना, पाई हो गया, हो गया वन हो गया, जीरो हो गया, वन वन, फिर जीरो हो गया, फिर वन वन, ऐसी कुछ संख्याएं अगर दिख जाएं जिनका कोई अंत ना हो, वो सारी क्या होती हैं, अपरिमेय होती हैं। बच्चों जिसका वर्गमूल घनमूल ना प्राप्त किया जा सके, है ना, घनमूल हो गया और वर्गमूल हो गया, घनमूल हो गया, वर्गमूल हो गया, इनके भी पूर्ण मान, वर्गमूल इनके भी पूर्ण मान प्राप्त ना हो, इनके भी पूर्ण मान प्राप्त ना हो भैया, पूर्ण मान प्राप्त ना हो, ठीक है ना, प्राप्त प्राप्त ना हो बच्चे, कैसे प्राप्त ना हो, ठीक है, कैसे बच्चों मैं बताता हूँ। जैसे कि आपके पास हो गया रूट टू, रूट टू का मान क्या हो गया one point four one four dash, ऐसे ही चलता चला जाएगा भैया, कोई अंत नहीं होगा। रूट थ्री ले लो, रूट टू ले लो, जिसका वर्गमूल ना बने, जिसका घनमूल ना बने, वो सब क्या होती है बच्चे, वो सब क्या होती है, अपरिमेय संख्या। अपरिमेय क्या होती है, जैसे मान लो जीरो हो गया, पूर्ण पूर्णांक संख्याएं कुल होती है जिनके बटे में एक हो गया, जीरो के बटे में एक मान सकते हैं ना, रिजल्ट जीरो ही आएगा, है ना। दो हो गया, है ना, एक बटे चार हो गया, ये सब क्या हो गई भैया, ये परिमेय संख्याओं का उदाहरण हो गया। एक बटे पांच ऐसे करके बाईस बटे सात, ये भी क्या है, परिमेय संख्या है। तो बच्चे इसमें देख लेते हैं, ये अगर 225 को देखें तो ये 15 का स्क्वायर बनेगा, रूट ऑफ 15 गुणे 15। तो देखो बच्चों, एक जब रूट में कोई संख्या होती है, वर्गमूल में होती है, तो एक बाहर आ जाता है, तो ये बचेगा 15। ये क्या है बच्चे, ये परिमेय है, ये परिमेय है। पूछ क्या रहा है, अपरिमेय पूछ रहा है भैया। देखो मैं बता रहा हूं, जिसका दशमलव के बाद अगर इंड हो जाए, इंड हो जाए मतलब ऐसे डैश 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 आगे की संख्याएं ना हो, तो वो भी परिमेय को ही प्रदर्शित करती है। तो ये भी परिमेय हो गई है ना। और ये भी देखो भैया, ये भी आगे डैश डैश नहीं है, तो ये भी परिमेय को प्रदर्शित कर रही है, मतलब ये भी नहीं होगी, ये भी नहीं होगी, ये भी नहीं होगी, तो होगी कौन सी, ये वाली, क्योंकि इसका कभी भी पूर्ण मान प्राप्त नहीं होगा। तो answer number A is the correct answer भैया, पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन। निम्नलिखित में कौन सी अपरिमेय संख्या, जैसा कि मैं अभी बता भी चुका हूं, रूट सोलह का क्या होगा भैया, चार होगा, बारह अपरिमेय है ही है, सभी लोग जानते हैं, रूट सौ का दस होगा, तो अपरिमेय संख्या कौन सी निकल के आई, रूट ऑफ बारह बटे में तीन, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएगी, रूट ऑफ तीन into root of four upon में तीन, तीन को लिख सकते हैं root of three into root of three, तो root of three root of three cut जाएगा, तो बचेगा क्या, रूट फोर अपॉन में रूट थ्री। ये क्या हो गई भैया, अपरिमेय संख्या हो गई। कैसी हो गई, अपरिमेय संख्या हो गई। क्या हो गई भैया, इसका कभी भी पूर्ण मान नहीं प्राप्त कर पाएंगे, है ना, अपरिमेय हो गई। रूट चार का मान लो दो हो गया, रूट चार का मतलब दो हो गया, लेकिन रूट तीन तो रूट तीन का मान तो कभी निश्चित मिल ही नहीं सकता ना, इसलिए बच्चों क्या ये अपरिमेय हो जाएगी। चलो अब आगे देखते हैं।
एक परिमेय और अपरिमेय संख्या का गुणनफल क्या होता है? कोई भी एक परिमेय संख्या ले लो, मान लो एक बटे तीन ले लिए, और अपरिमेय ले लो, मान लो रूट दो ले लिए या रूट तीन ले लिए, तो देखो तीन और रूट तीन का गुणा तो कितना आएगा भैया, ये अपॉन में रूट तीन से काटेंगे तो ये रूट तीन आएगा, तो वन अपॉन रूट थ्री आ गया। क्या है ये? अपरिमेय है। क्या है ये? अपरिमेय है। अगर मैं कहूँ, अगर मैं कहूँ ये रूट तीन है और भैया इसका गुणा मैं जीरो परिमेय है ना, इसमें कराऊँ तो ये क्या आ जाएगा? जीरो। ये क्या होगा भैया? परिमेय। क्या बच्चों? परिमेय। क्या बच्चों? परिमेय। तो बच्चों एक चीज याद रखना, कभी परिमेय कभी अपरिमेय, इसको कभी क्यों कह सकते हैं, है ना। हमेशा होती, देखो होती हमेशा एक परिमेय संख्या है, लेकिन, लेकिन इसमें कंडीशन क्या लग जाएगी, लेकिन क्या भैया, लेकिन परिमेय क्या होना चाहिए ना हो, लेकिन परिमेय संख्या, लेकिन परिमेय संख्या जीरो ना हो। क्या बच्चे? जीरो ना हो, ठीक है ना बच्चों। तब ये ऑप्शन सही हो जाता, लेकिन भैया जब ये लिखा ही नहीं है तो भैया क्या सही हो जाएगा? Option number D is the correct answer, answer number D is the correct answer. बच्चों पूरी की पूरी मैथ पढ़ लोगे, है ना। अब दो अपरिमेय, दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय, कितनी संख्याएं होती है, तो हमेशा अगर दो संख्याओं की बात कर दे तो हमेशा लिख देना भैया दो संख्याओं के बीच अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं, अनंत या अनेक बच्चे कुछ भी कह सकते हो, ठीक है ना। चलो भैया, है ना, अनंत कह लो या अनेक कह लो, मतलब एक चीज कह सकते हो, चाहे अनंत कहो चाहे अनेक कहो, ठीक है ना। चलो अब आगे देखते हैं। जीरो को हम पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं। जी हाँ, अभी बताया हूं, जीरो क्या है, एक परिमेय संख्या, इसको जीरो बटे एक ऐसे लिख सकते हैं, क्योंकि द रिजल्ट क्या आएगा भैया, रिजल्ट इसका क्या आएगा, इसका जो परिणाम आएगा वो जीरो ही आएगा। क्या आएगा भैया, परिणाम भी इसका क्या होगा भैया, जीरो ही होगा। क्या होगा, जीरो ही होगा। तो इसको लिख सकते हैं, है ना। अब आगे देखते हैं, किन्हीं दो संख्याओं के बीच के, के बीच में कितनी संख्याएं होती हैं, तो मैंने कहा किन्हीं दो संख्याओं के बीच बच्चे कौन सी दो संख्याएं, परिमेय या अपरिमेय, परिमेय या अपरिमेय कुछ भी कह सकते हैं बच्चे, है ना। अनंत परिमेय संख्याएं, अनेक परिमेय संख्याएं। तो बच्चों ये देखो, ये थोड़ा ऑप्शन जो है रॉन्ग हो रहा है बेटा, ठीक है ना। केवल एक परिमेय संख्या, ये तो गलत हो जाएगी, ये मैच कर रहा है, कोई तर्क संगत संख्या नहीं है, कोई तर्क संगत संख्या नहीं है, है ना, ये भी गलत कह सकते हैं हम, है ना। तो बच्चे अगर मैं देखूं तो इसमें ये ऑप्शन मैं सही कर सकता हूँ, एक तो इसमें से कोई भी एक ऑप्शन सही कर सकता हूँ, ठीक है ना बच्चों। चलो देखते हैं, अब आगे चलते हैं भैया, है ना, ठीक है ना बच्चों। चलो अब आगे देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सी संख्या तेरह और चौदह में के बीच स्थित परिमेय संख्या है? तेरह और चौदह के बीच कौन सी है? तेरह और चौदह के बीच, है ना। अब देखो भैया एक काम कर लिया करो, जैसे ये है तो इसका क्या करा लेंगे भैया, हम ले लें भैया क्या एलसीएम ले लेते हैं, सबका जो है भाग करा लेते हैं। तो चौबीस का अगर सात में भाग कराएंगे तो जीरो जाएगा, ये पॉइंट लगेगा भैया, तो ये इसकी कहानी तो संभव ही नहीं है, क्योंकि तेरह आना चाहिए भागफल में, ये पहले ही कम हो जा रहा है, इसकी तो कोई संभावना ही नहीं है। सेम काम इसमें भी देखो कोई संभावना नहीं नजर आ रही है। तो चलो भैया देख लेते हैं, मुझे लगता है भैया ये पॉइंट वन थ्री है और ये पॉइंट वन फोर होगा। तो आगे देख लेते हैं भैया इसमें, तो 24 और 7 से क्या करते हैं भैया, भाग दे देते हैं, है ना। तो 24 नीचे है, 7 ऊपर है, तो भाग दो भैया कितना आएगा, पॉइंट लगाओ जीरो बढ़ाओ, 24 दुनाई का कितना होगा 48, 24, अ, तिया कितना होगा, 24 तिहाई कितना होगा, बहत, बा-, तीन चौके बारह, तीन दूनी छः, चौबीस तिया बहत्तर होगा। 24 दूनी कितना होता है 48 होता है, तो ये पॉइंट टू आ जा रहा है, आना कितना चाहिए पॉइंट वन। अब आगे देख लेते हैं, ये 50 है, है ना, तो 16 तिया 48, ये लगभग पॉइंट थ्री आएगा। 48 में देखते हैं तो 48 जीरो लगाएंगे तो पॉइंट टू के अप्रॉक्स ये भी आएगा। 35 में देखें बच्चों तो मुझे लग रहा है ये कोई दूसरी संख्या है बेटा, यहाँ पे कुछ दूसरी संख्या लिखी हुई है, ठीक है ना। यहाँ अच्छा नहीं है, परिमेय संख्या के बीच में नहीं है, ठीक है ना बच्चों, नहीं है तो हो सकता है बच्चों इसमें कुछ दूसरा हो, है ना। सवाल थोड़ा सा मुझे सवाल में मिस्टेक लग रहा है, सवाल में ये वाले मिस्टेक लग रहा है बच्चों, है ना। इसको होल्ड पे रखते हैं, अभी मैं देखता हूँ इस सवाल को, ठीक है ना। अब आगे देखेंगे, अब आगे देखिए 0.3 का परिमेय के रूप में निरूपण कीजिए। बच्चों सीधी बात है, जब कभी ऐसा दिख जाए आपको 0.3 है ना, इसका किस में करना है, परिमेय के रूप में निरूपण, है ना, परिमेय संख्या बनानी है। देखो एकदम आसान तरीका बताता हूँ, यक्स बराबर मान लो कितना 0.33333333, बेसिक पहले समझो, ये बेसिक तरीका है, ठीक है ना, ये बेसिक है, ठीक है ना। कितने संख्या के ऊपर, एक संख्या के ऊपर बारह है ना, एक संख्या को इधर लाओ, जितनी संख्या को इधर लाओगे उतने जीरो इधर बढ़ेंगे, तो एक संख्या इधर लाओ, टेन एक्स बराबर थ्री पॉइंट कितना थ्री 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 ऐसे हो जाएगा। अब समीकरण दो हो गया और समीकरण एक हो गया। अब समीकरण दो माइनस एक कर दो, समीकरण दो माइनस में समीकरण एक कर दो, क्या कर दो, समीकरण एक कर दो भैया। समीकरण दो माइनस में समीकरण एक कर दो, दस में से यक्स गए कितना नौ यक्स बराबर में कितना थ्री हो गया, तो यक्स बराबर कितना तीन बटे नौ, तो कितना तीन त्रिकाई नौ, यक्स बराबर कितना आ गया एक बटे तीन आ गया, कितना आ गया भैया, यक्स बराबर एक बटे तीन आ गया बाबू। Answer number C is the correct answer है। और अगर डायरेक्ट करना चाहते हैं तो आप ऐसे कर सकते हैं, 0.3 दिया गया है तो जितनी संख्या के ऊपर बार है उतने नौ नीचे लगा दो, बस उतने नौ नीचे लगा दो, तीन एकम तीन, तीन त्रिकाई नौ, तो एक बटे तीन is the correct answer. Direct भी कर सकते हैं इसको, ये बेसिक मेथड है और ये भैया ट्रिक टाइप का है, ठीक है ना बच्चों, निकल के यहीं से आता है बच्चे और कुछ नहीं है, ठीक है ना। अब भैया पूछ रहा है two plus root three, two minus root three का सरलतम रूप क्या होगा, तो बहुत आसान सा सवाल है, टू प्लस रूट थ्री और कितना दिया है, टू माइनस रूट थ्री दिया गया है। तो ए प्लस बी देख रहे हैं और ये क्या देख रहे हैं, ए माइनस बी देख रहे हैं। तो क्या लिख सकते हैं भैया, ए प्लस बी और ए माइनस बी बराबर क्या होता है, ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। सेम काम करा दो, ए की जगह में दो का स्क्वायर माइनस में रूट तीन का स्क्वायर, तो कितना हुआ चार माइनस में तीन बराबर में कितना आया, एक आ गया। कितना आया भैया, एक आ गया। Answer number A is the ten का A is the correct answer. क्या बच्चे, टेन का A is the correct answer बच्चे। चलो भैया आगे बढ़ते हैं। अलेवन नंबर क्वेश्चन और आसान है बच्चे, रूट पंद्रह है, है ना, और गुड़े में रूट दस है। देखो भैया इसका भी कितना आसानी से सवाल सॉल्व कर सकते हैं, बस देखते रहो, है ना। क्या लिख सकते हैं भैया, क्या लिख सकते हैं, रूट पंद्रह को रूट टू इंटू में क्या भैया, पहली बात तो एक काम करो, एक काम करो बच्चे, मैं आपको बताता हूं क्या है ना, ये पढ़े होगे आप, root of A into root of B बराबर रूट ऑफ ए बी। क्या बच्चे, रूट ऑफ ए बी है ना। तो बच्चों उसी तरह का कर दो, तो क्या हो जाएगा, रूट ऑफ पंद्रह गुणे दस है ना, तो कितना हो जाएगा रूट ऑफ डेढ़ सौ। अब डेढ़ सौ का फैक्टर करा दो, डेढ़ सौ का फैक्टर करा दो तो कितना आएगा भैया, दो हुआ, अब भैया और कितना होगा, है ना, दो तिहाई छः, ठीक है ना बच्चों, दो तिहाई छः पंचे तीस पंचे डेढ़ सौ, कितना भैया, दो तिहाई छः पंचे तीस पंचे डेढ़ सौ। अब देखो पेयर में कौन है, पांच पेयर में है ना, तो पाँच एक पाँच बाहर कर लो, बाकी दो तिहाई छः, फाइव रूट सिक्स कहीं दिख रहा है क्या, फाइव रूट सिक्स कहीं दिख रहा है क्या, देखो C is the correct answer. क्या बच्चों, C is the correct answer, बहुत आसानी से कर सकते हैं। अब आगे देखो, रूट सत्ताईस का सरलतम परिमेय योग्य गुणक कौन सा होगा। हर एक टाइप का सवाल मिलेगा, ऐसा कोई भी सवाल नहीं होगा जो आपके सामने नहीं होगा। रूट सत्ताईस का मतलब क्या भैया, रूट तीन गुणे तीन गुणे तीन, ठीक है ना, एक पेयर में है, इसी को बाहर निकालो, बचा क्या भैया, जो भैया क्या, जो वर्गमूल में बचे, जो वर्गमूल या घनमूल में, मतलब जो रूट के अंदर बचे वही क्या होता है, सरलतम परिमेय योग्य गुणक, ठीक है ना। तो आंसर नंबर क्या भैया, क्या बचा, रूट तीन ना, रूट तीन देखो कहाँ ये है, तो यही आंसर सही हो जाएगा। इसको पूछ सकता है कि रूट सत्ताईस का, रूट सत्ताईस का परिमेयीकरण क्या है भैया, परिमेयी है ना, परिमेयीकरण गुणांक क्या है, करण गुणांक क्या है, तो ये भी लिख सकते हैं बच्चों, ये भी बच्चे, ये भी है ना, इसका भी आंसर यही सेम आएगा, सेम तरीका, ठीक है ना बच्चों। चलो 0.32 का, 0.32 का क्या होगा बच्चे, सर पी क्यू का क्या भैया, इस रूप इनमें से कौन होगा। मान लो इसमें दो के ऊपर मैं बारह लगा देता हूं, मान लो इसमें दो के ऊपर बारह लगा देता हूं, तो 0.32 मान लो है, दो के ऊपर बारह है, ठीक है ना।
ट्रिक बताता हूं, थोड़ा ध्यान देना है ना, सब लेकिन बेसिक से ही निकलता है, ठीक है ना बच्चों, ये ट्रिक व्रिक सब बेसिक से निकलता है, बेसिक को थोड़ा शॉर्ट कर दिया जाता है बस, है ना। अब 0.32 है तो एक काम करो, जितने संख्या के ऊपर बार है, देखो बाहर कैसे करेंगे, जितने संख्या के ऊपर बार है उतने नौ नीचे रख दो, रख दिए रख दिए। अब भैया जिसके ऊपर बार नहीं है, कितनी संख्या के ऊपर बार नहीं है, सिर्फ तीन है ऐसी संख्या जिसके ऊपर बार नहीं है, तो उतने जीरो नीचे रख लो, एक जीरो नीचे रख लिए, ठीक है ना, एक ही संख्या है ना, तो एक संख्या एक जीरो नीचे रख लिए। बचा क्या भैया, पूरी संख्या लिखो और जिसके ऊपर बार नहीं है उसको घटा दो, तो कितना है भैया, बत्तीस में से तीन गया उनतीस, और उनतीस बटे कितना है नब्बे, then the correct answer is उनतीस बटे नब्बे, ठीक है ना। अगर भैया कह देता 0.32 के ऊपर पूरे में बार है, तो भैया मैंने क्या कहा, 32 है ना, तो बटे में पूरी दोनों संख्याओं के ऊपर बार है तो निन्यानवे रख दो, तब ये आंसर सही हो जाता बत्तीस बटे निन्यानवे। और अगर दोनों संख्याओं के ऊपर बार ना होता, ऐसे संख्या होती 0.32, तो सीधे सीधे सिंपल आंसर करते 32 अपॉन में जितने भैया दशमलव के बाद अंक हैं उतने जीरो नीचे रखो, एक रखो, ठीक है ना भैया। काट दो इसको, चार अठे बत्तीस, चार पच्चीस हम सौ, then the answer is आठ बटे पच्चीस। देखो भैया then the answer is आठ बटे पच्चीस, तीनों आंसर है ना। ये किसका आंसर है, ये 0.32 का आंसर है, ये क्या भैया 0.32 का आंसर है, और ये क्या भैया 0.32 का आंसर है। देख लो, नोट कर लेना बेटा, इसको नोट कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। अब आगे देखते हैं, तीन रूट टू में कौन सी छोटी से छोटी अपरिमेय संख्या जोड़ा जाए कि वह एक परिमेय संख्या हो जाए। क्या बच्चों, वह एक परिमेय संख्या हो जाए। तो आंसर से इसको कर लेते हैं। सबसे छोटी संख्या इसमें रूट टू ही है, तो तीन माइनस रूट टू प्लस में रूट टू करोगे तो ये दोनों कैंसिल, तो बचेगा कितना, तीन। सबसे छोटी संख्या रूट दो जोड़ दिए और ये क्या हो गया, परिमेय हो गई। तो answer number C is the correct answer बच्चे। अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं बच्चों। इनमें दो बटे तीन कैसी संख्या है, तो बच्चों मैं आपको बता दे रहा हूं, शांत और अशांत की दो कंडीशन, ठीक है ना, शांत हो और अशांत, ठीक है ना। ये होता है बेटा दशमलव प्रसार, क्या दशमलव प्रसार बेटा, देखो कैसे शांत और अशांत, ठीक है ना, शांत और अशांत कंडीशन क्या होती है मैं आपको बताता हूं, ठीक है ना। इसमें क्या होता है बच्चे, शेष कभी भी जीरो नहीं होता, शेष कभी भी जीरो नहीं होता। इसमें भी शेष कभी भी, सॉरी शेष उसमें जीरो होता है, ठीक है ना, उसमें शेष क्या होता है, जीरो हो जाता है। इसमें शेष कभी जीरो नहीं होता, शेष कभी जीरो नहीं होता अशांत में। और भैया इसकी एक कंडीशन और होती है, जो हर में होता है, जो हर होता है क्या बाबू, जो हर होता है वो क्या होता है, हर का रूप क्या होता है बच्चों, तो हर का रूप क्या होता है बेटा, वन अपॉन टू की पावर यम इंटू फाइव की पावर एन के रूप का दिख जाएगा, है ना। और इसमें तीसरी संख्या का समावेश हुआ तो क्या हो जाएगा, वो अशांत हो जाएगा। तो इसमें देखो क्या है, दो बटे तीन, क्या इसमें दो और पांच दिख रहा है, क्या इसमें दो और पांच दिख रहा है, नहीं ना, तीसरी संख्या दिख रही, क्या तीन दिख रहा है। तो ये कैसा होगा बच्चे, मैंने कहा अगर उस रूप का है तभी शांत होगा, नहीं अशांत हो जाएगा। तो सीधे बता सकते हैं कैसा भैया, अशांत होगा। कैसा होगा, अशांत होगा। अब आवर्ती होगा कि अनावर्ती, ये कैसे पता करेंगे, तो अशांत के दो टाइप होते हैं, अशांत के दो टाइप होते हैं, एक आवर्ती होता है और दूसरा क्या होता है भैया, अनावर्ती होता है, ठीक है ना, अनावर्ती होता है। आवर्ती क्या होता है बच्चों, इसमें भागफल जो आएगा वो भागफल क्या करेगा, भागफल रिपीट करता है। क्या करता है बच्चों, भागफल रिपीट करता है। इसमें भागफल रिपीट नहीं करता। क्या बच्चों, भागफल रिपीट नहीं करता, रिपीट नहीं करता, ठीक है ना बच्चों, रिपीट नहीं करता। अब बच्चों एक चीज देखो, तीन को जब दो से भाग दोगे तो कितना आएगा, जीरो, तीन छंगे अठारह, दो आया, फिर जीरो तीन छंगे अठारह, फिर कितना है भैया, जीरो आया, फिर तीन छंगे अठारह, फिर दो आया, ठीक है ना बच्चों, फिर दो आ गया बच्चे। देखो ऐसे दो चलता चला जाएगा तो क्या आ रहा है, zero point six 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 six, ये चलता चला जाएगा। अब जीरो पॉइंट सिक्स के ऊपर बार हो जाएगा बच्चे, क्या हो जाएगा, सिक्स के ऊपर बार। तो ये जो है क्या हो गया भैया, भागफल देखो रिपीट कर रहे हैं ना, तो कैसी अशांत आवर्ती संख्या हो गई। क्या हो गई, अशांत आवर्ती। और अनावर्ती में कभी भी भागफल रिपीट नहीं करेगा, ये बदलता चला जाएगा हमेशा। चलो भैया आगे देख लो, इनमें से किस संख्या का दशमलव रूप शांत होगा। वही चीज, सेम चीज है बच्चे, सेम चीज है, है ना। तो भैया क्या पांच बटे नौ है, पांच बटे नौ है, तो इसमें देखो पांच बटे तीन गुणे तीन, देखो भैया पहले ही दो या पांच को छोड़ के तीन आ गया, तीन आ गया, ये तो पहले ही अशांत हो गया, ये पहले ही अशांत हो गया, ठीक है ना। ऐसे चेक करो भैया। अब आगे देखो, ये वाला देखो, अब ये नौ बटे सोलह, तो नौ बटे सोलह का मतलब दो की पावर पांच है ना, दो की पावर चार भैया, दो की पावर चार बेटा, ठीक है ना, दो की पावर चार, दो दुनाई चार दुनाई आठ दुनाई सोलह, दो की पावर चार। देखो ये क्या बना, नाइन बटे में दो की पावर चार इंटू पांच की पावर अगर जीरो रख दें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना। मतलब क्या, एक बटे दो की पावर यम इंटू दो की पावर एन, ठीक है ना, सॉरी पांच की पावर एन का रूप लिया कि नहीं है, है ना, ये इस रूप में आ गया ना, पांच की पावर एन। जब इस रूप का आ जाए तो समझ जाओ ये शांत है। क्या है, ये शांत है। Then the correct answer is क्या भैया, बी। अब इसमें भी देख लो भैया, इसमें क्या आ रहा है, ग्यारह बटे में तीस, मतलब पाँच गुणे दो गुणे तीन, इसमें पाँच और दो के साथ क्या आ रहा है, तीन। मैंने कहा जब कोई भी तीसरी संख्या घुस जाए तो वो समझ लेना अशांत है, है ना। पाँच और दो के सिवाय कुछ भी दिख जाए तो क्या है, वो अशांत है। ये भी क्या हो जाएगी, ये भी क्या हो जाएगी, अशांत हो जाएगी। तो भैया हम लोगों ने क्या देख लिया, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, है ना। उसके बाद शांत अशांत दशमलव परिमेयकरण गुणांक, है ना बच्चों। और भैया क्या, दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल, अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल, है ना, दो परिमेय संख्याओं का जोड़, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने पढ़ डाली, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें क्वेश्चंस के माध्यम से दोहराव कर ली। अब आ जाते हैं अपने दूसरे चैप्टर में, है ना। निम्नलिखित पदों में कौन सा एक पद है। आपको पता है जो एक ठो दिख जाए उसको एक पद कहते हैं। ये अकेला है ना, चलो भैया जो अकेला हो उसको एक अकेला क्या क्या एकाकी कौन होता है, जो अकेला होता है। और जो अकेला दिख जाए उसी में लगा देना भैया, वही एक पदीय बहुपद है, खत्म कहानी, है ना। निम्नलिखित पदों में कौन त्रिपद है जिसमें तीन लोग दिख जाएं। एक भैया देखो ये है, एक ये है और एक ये है, तीन लोग क्या हैं, प्लस माइनस से जुड़े हैं, क्या हो गए ये, त्रिपदीय हो गए बेटा, ठीक है ना। अब आगे देख लो कौन सा बहुपद है। अब देखना जिसमें बटे में यक्स ना हो, रूट ऑफ यक्स ना हो। देखो बहुपद क्या होता है, बहुपद के लिए कंडीशन होती है कि चर की क्या घात होनी चाहिए, पूर्ण संख्या होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, पूर्ण संख्या। अब पूर्ण संख्या का मतलब क्या होता है, पूर्ण संख्या का मतलब क्या होता है, जीरो वन टू थ्री ऐसे करके, ठीक है ना। ये रूट उट में नहीं होती, ठीक है ना बच्चे। संख्याएं देख लो एक बार, है ना। अब यक्स स्क्वायर माइनस में टू यक्स, अब भैया देखो यक्स स्क्वायर माइनस में टू यक्स, यक्स की पावर क्या पूर्ण संख्या, यहाँ भी यक्स की पावर एक मान सकते हैं तो यक्स की पावर पूर्ण संख्या। Then the correct answer is A, then the correct answer is A, है ना। अब देखो रूट ऑफ एक्स है तो यहाँ यक्स की पावर एक बटे दो हो जाएगी, यक्स की पावर कभी पूर्ण संख्या नहीं आएगी इसलिए बहुपद नहीं होगा। सेम काम इसमें देख लो, छः बटे यम लिखा है ना यहाँ पर, तो छः बटे यम, छः और यम अगर ऊपर जाएगा तो इसका क्या हो जाएगा, यम इंटू में माइनस वन हो जाएगा ना, छः गुणे में यम माइनस वन, ये क्या है भैया, पूर्ण संख्या नहीं है, पूर्ण संख्या नहीं है तो भैया ये भी बहुपद नहीं होगा। यक्स स्क्वायर ऊपर जाएगा तो यक्स की पावर माइनस टू बनेगी, इसलिए ये भी बहुपद नहीं होगा। Then the correct answer is ये बता दिया भैया क्यों नहीं होगा, क्यों होगा। अब भैया घात की बात करें तो भैया घात की अगर बहुपद का घात कभी भी पूछ ले, बहुपद का घात कभी भी पूछ ले तो सीधी बात जानो चर की अधिकतम घात क्या बच्चों, चर की अधिकतम घात क्या बेटा, चर की अधिकतम घात क्या होती है, बहुपद की घात होती है बच्चे, ठीक है ना, बहुपद की घात होती है, ठीक है ना, बहुपद की घात होती है। तो इसमें चर क्या है, यक्स है, यक्स है तो इसकी अधिकतम घात क्या है, तीन है ना, तो वह क्या हो गया भैया, बहुपद की घात तीन हो गई। अब आगे देखते हैं, है ना, कब Three x cube minus six x की power five seven x square three x की power seven minus twenty five का घात है। तो इसमें सबसे बड़ा घात चर का कौन सा है, यक्स की पावर सेवन। तो भैया बहुपद की घात क्या होगी, बहुपद की घात क्या होगी बेटा, तो बहुपद की घात क्या होगी बच्चे, सात होगी। कितनी होगी बच्चों, सात होगी बेटा। कौन सी होगी, सात होगी। देख लो एक बार, the correct answer is D, है ना। अब आगे बढ़ते हैं भैया, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित बहुपदों में रैखिक बहुपद कौन सा होगा, है ना। अब देखो घातों के अनुसार, ठीक है ना बच्चों, घातों के अनुसार बेटा, घातों के अनुसार बेटा क्या बहुपद कितने टाइप के होते हैं, तीन टाइप के होते हैं। कौन कौन से, एक होता है रैखिक, एक होता है रैखिक, दूसरा होता है क्या बच्चे, द्विघात, और तीसरा क्या होता है बच्चे, मान लीजिए त्रिघात, ठीक है ना। इसके आगे भी जा सकते हैं, चतुर्थ घात का भी होता है जिसको इंग्लिश में बाई क्वाड्रेटिक कहते हैं, है ना। लेकिन भैया हम तीन, हमारे सिलेबस में तीन है तो हम मुख्यतः तीन पढ़ेंगे, है ना। रैखिक में घात कितनी होती है, एक होती है। किसकी घात, चर की घात एक होगी बच्चे। और द्विघात में कितना होता है, घात कितनी होती है, जैसा कि नाम लिखा हुआ है द्वि, घात कितनी दो होती है चर की। इसमें घात कितनी होती है, तीन होती है। कितनी होती है, तीन होती है। एक होता है अचर बहुपद। अचर बहुपद की जो घात होती है, अचर बहुपद में जो घात, जैसे सेवन हुआ, अचर बहुपद है, इसमें यक्स की पावर जीरो का मल्टीप्लाई करा देंगे तो भैया देखो ये बहुपद हो गया, चर की अधिकतम घात कितनी, घात कितनी हो गई, जीरो होती है। कितनी भैया, जीरो होती है, है ना। अगर रैखिक बहुपद कह दे तो घात कितनी होनी चाहिए, एक। तो यहाँ पर देखता हूँ यक्स की घात कितनी, दो, ये नहीं होगा। यक्स की घात दो, ये भी नहीं होगा। पी की घात चार, ये भी नहीं होगा। यहाँ यक्स की घात एक, the answer is B, the answer is B भैया। अब आगे देखते हैं, अब आगे देखते हैं बाबू, यक्स स्क्वायर का गुणक एक है भैया, यक्स स्क्वायर का गुणांक नहीं गुणांक, ठीक है ना बच्चों। यक्स स्क्वायर का गुणांक एक है तो यक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है, तीन है भैया। यक्स स्क्वायर का गुणांक कैसे पता करते हैं, ए एक्स स्क्वायर, जिसमें यक्स से गुणा हो। गुणांक का मतलब क्या बाबू, तो गुणांक का मतलब क्या, गुणा होने वाला अंक। क्या बच्चे, गुणा होने वाला अंक। क्या बेटा, गुणा होने वाला अंक, ठीक है ना बच्चों, गुणा होने वाला अंक, ठीक है ना, गुणा होने वाला अंक बेटा, ठीक है ना, गुणा होने वाला अंक, ठीक है ना बेटा, क्या गुणा होने वाला अंक, गुणांक। तो यक्स स्क्वायर का गुणांक, यक्स स्क्वायर में किस, किसमें एक से गुणा है, यक्स स्क्वायर में तीन से गुणा है तो ये नहीं है, यक्स स्क्वायर में सात से गुणा ये नहीं, यक्स स्क्वायर में दो से गुणा ये नहीं, यक्स स्क्वायर में एक से गुणा है, मतलब द आंसर इज ए, है ना, D, the answer is D, option number D is the correct answer. अब आगे देखो भैया, बहुपद फाइव एक्स और minus four x square plus three का मान यक्स बराबर जीरो पर है। यक्स बराबर जीरो पर मान पूछ रहा है, यक्स की जगह में जीरो रखोगे तो पांच गुणे जीरो जीरो, चार गुणे जीरो का स्क्वायर ये भी जीरो प्लस तीन, तो कितना आ गया भैया, प्लस तीन इज द करेक्ट आंसर. भैया देख के आंसर करो, बहुत ज्यादा सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़नी। यक्स के किस मान पर बहुपद का मान माइनस सिक्स है, यक्स के किस मान पर, तो सीधी सीधी बात भैया काम का करो भैया, ये जो है ना, ये जो जैसे ए है तो आंसर से सॉल्व करो। अगर जीरो रखोगे तो ये दोनों तो जीरो हो जाएंगे, क्योंकि भैया फिर बचेगा क्या तीन, क्योंकि ये भैया क्या यक्स से गुणा है और यक्स का मान जीरो हो जाएगा, तो जीरो से किसी भी संख्या में गुणा वो जीरो ही होता है। अब भैया एक से अगर गुणा कराओगे तो रखो तो पाँच गुणे में एक माइनस चार गुणे में एक प्लस में तीन, तो पाँच हो गया माइनस में चार और प्लस में तीन, पाँच में चार, पाँच और तीन आठ हुआ, आठ में से चार गया चार, आना कितना चाहिए माइनस सिक्स, मतलब ये तो नहीं होने वाला। तो दो दो ऑप्शन तो हमारे पास गलत हो गए, ये भी गलत ये भी गलत। अब माइनस टू रख के चेक कर लेते हैं, तो माइनस पाँच दूनी दस हो गया, माइनस में फोर इंटू में माइनस टू का स्क्वायर और प्लस में कितना तीन, तो दो दूनी चार हो गया और चार चौके सोलह दस और माइनस सोलह और प्लस में तीन। बच्चों बताओ सोलह में से तीन गया कितना, तेरह आ जाएगा। देखो सोलह दहम छब्बीस, सोलह दस कितना हो जाएगा माइनस ट्वेंटी सिक्स, ये तो बहुत ज़्यादा निकल जाएगा, इसकी भी कहानी सही नहीं है, इसकी भी इस कहानी सही नहीं है। आगे माइनस एक देख लो तो पाँच माइनस पाँच हो गया और ये माइनस चार हो गया और प्लस तीन हो गया, माइनस नौ हो गया और प्लस तीन कितना बचे, तो ये कितना हो जाएगा माइनस छः। Then the correct answer is D, then the correct answer is D, क्योंकि मान कितना पूछ रहा है माइनस छः होना चाहिए। अब आगे देखो, जब यक्स बराबर दो हो तो बहुपद का मान क्या होगा, तो पाँच गुणे में दो माइनस चार गुणे में दो का स्क्वायर मतलब चार प्लस तीन, तो पाँच दूनी दस माइनस चार चौके सोलह और प्लस तीन, सोल दस और तीन तेरह माइनस में सोलह कितना हो जाएगा माइनस तीन आ जाएगा, जो कि आंसर नंबर ए है। क्या बच्चे, आंसर नंबर ए है बच्चे, ठीक है ना। अब आगे देखते हैं, पी जीरो का मान पूछ रहा है, यहाँ पे पी वाई, वाई की जगह में क्या रख रहा है जीरो ना, तो भैया जहां जहां वाई है वहां वहां जीरो रख दो, जीरो का square minus zero plus one, तो कितना आया पी जीरो का मान कितना आया भैया एक आ गया, ठीक है ना। ये देखो पी जीरो का मान कितना आया एक आ गया बेटा, है ना। Then the answer is B, then the answer is B. अब आगे देख लो भैया, पी टी बराबर इतना है तो भैया कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा, तो भैया अगर पी मैं जीरो रखूंगा, अगर जीरो रखूंगा तो देखूंगा ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो और भैया आगे माइनस दो, लेकिन यहाँ पे प्लस दो है ना, तो आंसर ये तो गलत हो गया है ना। पी जीरो बराबर पी वन, वन देख लेते हैं कितना आएगा, दो प्लस में कितना भैया एक प्लस में कितना दो माइनस में एक, ठीक है ना बच्चे, माइनस में एक तो कितना आएगा माइनस एक प्लस एक कट गया, चार आ रहा है। और भैया क्या पी जीरो कितना आएगा, दो आएगा, ये कभी भी बराबर नहीं होगा, है ना, ये भी गलत है इस हिसाब से, ये भी गलत है इस हिसाब से, ठीक है ना बच्चों। तो अब आगे देखते हैं बेटा, अब आगे देखते हैं, ठीक है ना बच्चों। चलो तो ये भी नहीं होगा। अब आगे अगर P1 और P2 दोनों रखेंगे तो भैया ये P1 और P2 क्या हो जाएगा भैया, बराबर हो जाएगा। रख के चेक कर लेना P1 का मान भी P2 का मान भी, ठीक है ना बच्चों। चलो अब आगे देख लेते हैं, अब आगे देख लेते हैं भैया, अब आगे क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है ना, अब आगे क्वेश्चन करेंगे। पी एक्स बराबर एक्स माइनस वन और एक्स प्लस वन है तो क्या होगा भैया, P one does not equal to P minus one. अरे देख लो भैया पी एक्स बराबर ये दिया गया है तो कितना x minus one x plus one, A minus B और ए प्लस बी कितना होता है, ए स्क्वायर में माइनस में बी स्क्वायर। अब भैया पी एक्स बराबर कह रहा है तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस में वन, ठीक है ना। अब भैया क्या करो, अब क्या करो, P1 रखो, तो अगर P1 रखेंगे तो वन का स्क्वायर माइनस में वन कितना आ जाएगा, जीरो। अब माइनस वन रख के चेक कर लो तो p minus one अगर रखोगे तो माइनस वन का स्क्वायर माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर भी वन होगा और ये माइनस वन है ये भी जीरो आ जाएगा। तो ये दोनों क्या है, जीरो है ना, दोनों भैया क्या है, बराबर हैं, लेकिन यहाँ कह रहा है बराबर नहीं है तो आंसर गलत होगा। ये पी जीरो बराबर कितना आ रहा है यहाँ पर, पी जीरो बराबर कितना आएगा, अगर मैं जीरो रखूंगा तो जीरो माइनस वन करूंगा। अगर देखो पी जीरो रखूं, बहुपद क्या है मेरा, पी एक्स बराबर x square minus one, x की जगह जीरो रखूंगा तो जीरो माइनस वन बराबर कितना, माइनस वन आ जाएगा। पी जीरो का मान कितना आ गया, minus one, then the answer ये भी गलत है, ये भी गलत है। पी टू देख लेता हूँ कितना आएगा, पी टू देख लेता हूँ कितना आएगा। अगर मैं पी एक्स बराबर कितना दिया गया है, एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो अगर मैं पी टू चेक करूँ तो कितना आएगा, टू स्क्वायर माइनस में वन, तो कितना आएगा भैया, पी टू बराबर में कितना आया भैया, तीन आ गया। कितना आएगा भैया, पी टू बराबर में तीन आएगा बच्चों। चलो अब आगे देखते हैं। अब तीस नंबर सवाल देख लो, ये फाइव एक्स क्यूब माइनस में two x square plus three x minus two है, तो यक्स बराबर वन पर पी एक्स का मान क्या होगा, पी एक्स का मान क्या होगा, तो यक्स बराबर वन रखो तो पी वन हो गया फाइव इंटू वन का क्यूब माइनस में टू इंटू वन का स्क्वायर प्लस में थ्री इंटू वन माइनस में टू। चलो भैया चेक कर लेते हैं एक बार, यक्स बराबर वन रखे हैं मान, देख लो है ना। अब भैया आगे देखो, ये पाँच हो गया माइनस में दो हो गया प्लस में तीन माइनस में दो। अब आगे देखो माइनस दो और सॉरी माइनस दो और माइनस दो जुड़ जाएंगे तो कितने, माइनस चार हो गए, प्लस प्लस वाले जुड़ जाएंगे तो आठ हो गए, आठ में से चार गया कितना आया, चार आया। Then the correct answer is four, then the correct answer is four. बहुत आसान सा क्वेश्चन होता है ये वाला, बस मान रखना है और फाइंड आउट कर लेना है। आगे देखते हैं बच्चों, आगे देखते हैं बच्चों, देखो ये भी बहुत आसान सा प्रश्न है। देखो कितना लेवल, देखो इसका लेवल, देखो इसका लेवल, देखो लेवल है ना, लेवल क्या है बेटा, लेवल क्या है भैया, हार्ड है। क्या है बच्चों, लेवल हार्ड है बच्चे, ठीक है ना। लेकिन क्वेश्चन एकदम आसान है, क्वेश्चन एकदम <laughs> आसान है, लेवल हार्ड है लेकिन क्वेश्चन एकदम आसान है। देख रहे हो कैसे विपरीत बोल रहा हूँ मैं, है ना, है ना। लेकिन देखो भैया कितने आसानी सॉल्व होगा, है ना। अब देखो भैया एक एक काम करते हैं ना, पी एक्स की जगह में क्या रखना है, वन रखना है, तो पी वन बराबर क्या होगा, पहले सबका मान निकाल लो, सबका मान निकाल लो। पी वन का मान, पी वन और पी जीरो ही दिया गया है, तो पी वन और पी जीरो का मान निकाल लो। पी वन कितना होगा, पाँच, जहाँ यक्स है वहाँ माइनस एक रखो बस, माइनस टू इंटू एक का स्क्वायर प्लस तीन माइनस दो, निकालो भैया इसको, पाँच हो गया माइनस दो प्लस में तीन माइनस दो तो कितना आया, चार आ गया। पी वन का मान चार, पी जीरो का मान निकाल लो भैया, तो जहां जहां यक्स है वो पद सब जीरो, बचा कितना माइनस दो। अब भैया देखो पी वन कितना है, चार है, और पी जीरो कितना है, पी जीरो कितना है, माइनस दो है। अब माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, चार दो छः आएगा, मतलब ये चीज़ तो गलत है, ये छः आनी चाहिए लेकिन ये बारह आ रहा है, ये कहानी ख़त्म। दूसरी वाली कहानी देखते हैं, पी वन कितना है, चार है, और पी जीरो कितना है, माइनस दो है, तो ये माइनस होगा तो कितना बचेगा, दो बचेगा, मतलब then the correct answer is B, then the correct answer is B. देख लो भैया बहुत आसानी से निकल जा रहा है क्वेश्चन, बहुत आसानी से निकल जा रहा है क्वेश्चन, ठीक है ना। चलो अब आगे देखते हैं, y बराबर दो पर, y बराबर दो पर क्यू वाई है ना, और इसका मान क्या होगा, तो देखो भैया रूट ग्यारह है तो ये तो प्लस रूट ग्यारह अपरिमेय संख्या ये लिखी ही रहेगी, सब में रूट ग्यारह है प्लस में, इसमें नहीं है, ये वाला आंसर तो पहले ही काट दो, ठीक है ना। अब आगे देखते हैं, y बराबर दो होना चाहिए तो q और y बराबर कितना ले रहे हो, दो, तो अब जहां जहां y है वहां वहां दो रख दो, तीन गुणे दो का क्यूब और माइनस में चार इंटू दो, तो कितना है भैया, दो दुनाई चार दुनाई आठ तरीका चौबीस, और माइनस में कितना चार दूनी आठ प्लस में ग्यारह, तो चौबीस में से ग्यारह गए कितना भैया सोलह, और सोलह प्लस में क्या भैया अंडर रूट ग्यारह बचे, सोलह प्लस में अंडर रूट ग्यारह। देखो then the correct answer is C, then the correct answer is C बच्चे, ठीक है ना।
Then the correct answer is C बेटा, ठीक है ना, then the correct answer is C. अब भैया तैंतीस नंबर देखो, तैंतीस नंबर सवाल क्या है, पी एक्स बराबर यक्स माइनस वन, तो पी एक्स का शून्यक है, पी एक्स का शून्यक है। देखो हर टाइप के सवाल हैं, है ना, जब भी शून्यक की बात करें तो यक्स माइनस वन दिया है ना बहुपद, इसके बराबर में जीरो रखो तो माइनस वन को उधर ले जाओगे तो यक्स बराबर वन, शून्य कितना आया, यक्स बराबर वन, सीधी बात, सीधे सीधे आंसर, ठीक है ना बच्चों। अब आगे देखो, एक रैखिक बहुपद के शून्यकों की संख्या, रैखिक बहुपद क्या, जितनी घात उतने शून्यक, क्या बच्चे बहुपद की घात बराबर, बहुपद की घात बराबर क्या होता है, बहुपद की घात बराबर अधिकतम शून्यक, क्या बच्चे अधिकतम शून्यक बेटा, ठीक है ना। तो बहुपद की घात कितनी, बहुपद की घात कितनी है, रैखिक बहुपद की जो घात होती है वो एक होती है और शून्यक कितने होते हैं, एक होते हैं भैया, क्या होंगे, एक होगा शून्यक। अब आगे देखो, अब आगे देखो भाई, पी जेड बराबर कितना हो गया, Z square minus one, P Z के शून्य क्या होंगे। अब भैया जेड स्क्वायर माइनस वन का मतलब क्या, जेड प्लस वन और क्या होगा, जेड माइनस वन, है ना। फिर जेड प्लस वन बराबर एक बार जीरो रखो, एक बार जेड माइनस वन बराबर जीरो रखो, इसका मान वन, इसका मान सॉरी माइनस वन, इसका मान वन, ठीक है ना, इसका मान वन बेटा, ठीक है ना, इसका मान वन हो गया बच्चे, ठीक है ना, इसका मान वन हो गया, प्लस माइनस वन ये हो गया बच्चे पैंतीस नंबर, ठीक है ना। अब आगे देखो, पी एक्स बराबर ये इतना है तो इसका शून्य क्या होगा, तो एक काम करो भैया, यक्स प्लस वन और यक्स माइनस तीन, ठीक है ना, इनका मल्टीप्लाई कराओ आपस में, यक्स माइनस तीन मल्टीप्लाई करा दो बच्चों, है ना, मल्टीप्लाई कराओ, है ना, यक्स प्लस वन है तो यक्स का इसमें मल्टीप्लाई यक्स माइनस थ्री में, और ये प्लस वन है इसका भी मल्टीप्लाई यक्स माइनस थ्री में करा दो, तो यक्स स्क्वायर माइनस में थ्री यक्स, और ये भैया क्या हुआ, या तो बराबर में डायरेक्ट जीरो रख के भी कर सकते हैं, बराबर में डायरेक्ट जीरो रख के भी कर सकते हैं बच्चों, बराबर डायरेक्ट जीरो रखो, यक्स प्लस वन बराबर जीरो रख लो तो यक्स बराबर माइनस वन, और इधर यक्स माइनस थ्री बराबर जीरो है तो यक्स बराबर कितना थ्री, थ्री और माइनस वन देख लो कहाँ पर है, थ्री और minus one, then the correct answer is B. देख आगे करो भैया, आगे करो भैया। अब आगे मूल बिंदु का निर्देशांक हमेशा बताया हूँ, मूल बिंदु ये जहां भैया ये यक्स एक्सिस है, कौन सा, ये यक्स अक्ष है, और ये क्या है भैया वाई अक्ष है। जहां पे ये दोनों को कट करते हैं, जहां पे ये दोनों एक दूसरे को कट करते हैं, इसको कहते हैं क्या, मूल बिंदु। क्या कहते हैं, मूल बिंदु। और इसका निर्देशांक क्या होता है, जीरो जीरो। क्या होता है भैया, zero zero. Then the answer is A.
मूल बिंदु का यक्स निर्देशांक होता है। मूल बिंदु हो गया बच्चे जीरो और जीरो, तो बच्चे ये पहले वाला जो होता है ये यक्स का, ये वाई का निर्देशांक होता है। इसको कहते हैं भुज और इसको कहते हैं भैया कोटि, ठीक है ना, इसको कहते हैं कोटि। Then the correct answer is x का निर्देशांक कौन हुआ, जीरो ही होगा, ठीक है ना। अब आगे देखते हैं बाबू, अब आगे देखते हैं दो तीन की यक्स अक्ष से दूरी क्या होगी। अब बच्चों मैं बता दूं, अगर कह दे कभी यक्स अक्ष से दूरी, यक्स अक्ष से दूरी, तो भैया कर देना y का निर्देशांक, क्या बच्चों, y का निर्देशांक। और भैया अगर कभी कह दे, अगर कभी कह दे y अक्ष से दूरी, क्या कह दे y अक्ष से दूरी, तो भैया कर देना क्या, y यक्स का निर्देशांक, क्या यक्स का निर्देशांक बेटा, ठीक है ना, यक्स का निर्देशांक, ठीक है ना, समझ गए आप लोग। यक्स अक्ष से दूरी y का निर्देशांक, y अक्ष से दूरी यक्स का निर्देशांक। अब भैया देखो यक्स अक्ष से दूरी कह रहा है तो क्या कह रहा है भैया, y का निर्देशांक, इसमें यक्स का निर्देशांक दो है, y का निर्देशांक क्या है, तीन है। यक्स अक्ष से दूरी मतलब क्या, y का निर्देशांक, y का निर्देशांक। अब y का निर्देशांक है कितना, y का निर्देशांक है कितना, तीन है। देखो कितना आसान सवाल है, answer number C is the correct answer. आगे देखेंगे पाँच तीन किस चतुर्थांश में है, सीधी बात भैया ये देखो, ये हो गया यक्स, ये हो गया वाई, ये हो गया पहला चतुर्थांश, ये हो गया पहला चतुर्थांश, ये हो गया क्या भैया दूसरा चतुर्थांश, कौन सा चतुर्थांश, दूसरा चतुर्थांश, और ये हो गया क्या बाबू तीसरा चतुर्थांश, ये कौन सा चतुर्थांश, तीसरा चतुर्थांश हो गया। और ये क्या हो गया बेटा, ये चौथा चतुर्थांश हो गया, कौन सा, फोर्थ चतुर्थांश हो गया, ठीक है ना। अब आगे देख लो बाबू क्या कह रहा है कि पाँच तीन किस चतुर्थांश में होगा, तो पता लगाने का आइडिया भैया क्या चिन्ह परिपाटी से करते हैं, ये इसका प्लस है, इसका भी प्लस साइन है, तो भैया देखो ये यक्स पॉजिटिव होता है और ये भी वाई भी पॉजिटिव होता है, और भैया क्या ये यक्स डैश होता है जो कि नेगेटिव होता है, और ये वाई डैश होता है ये भी क्या होता है, नेगेटिव होता है। भैया पाँच और तीन, पाँच और तीन, ये भैया ये देखो ये चतुर्थांश देखो तो ये भी प्लस ये भी प्लस, पहले यक्स आता है फिर वाई है ना, इसमें यक्स आ रहा है पहले और फिर वाई आ रहा है, और दोनों क्या है बच्चे प्लस प्लस हैं, क्या बच्चे प्लस और प्लस हैं, क्या है भैया प्लस और प्लस है ना, तो इसलिए ये दोनों क्या है प्लस प्लस, तो प्लस प्लस कौन से चतुर्थांश में, पहले में, तो पाँच तीन किस में आएगा भैया, पहले में आएगा। दूसरा क्या होगा, ये माइनस होगा और ये क्या होगा भैया प्लस होगा। तीसरा क्या होगा, ये भी माइनस है, ये भी माइनस है, ये माइनस हो गया। इसमें देखो ये प्लस में है और ये माइनस में, तो प्लस माइनस होगा। देखो कितने आसानी से चारों चतुर्थांश हम पता कर सकते हैं, है ना। चलो भैया आगे देखो, आठ माइनस नौ किस चतुर्थांश में होगा? मतलब पहले प्लस है, दूसरे में माइनस है। अब देख लो चतुर्थांश, पहले में प्लस प्लस, दूसरे में माइनस प्लस, तीसरे में माइनस माइनस, चौथे में प्लस माइनस। देखो क्या आ रहा है भैया, चौथे में क्या आ रहा है, चौथ प्लस माइनस आ रहा है ना, तो चौथे चतुर्थांश में स्थित होगा। देख लो भाई। अब भैया अगला सवाल देख लो, माइनस पाँच और दो किस चतुर्थांश में होगा? तो माइनस पाँच और दो, ये प्लस प्लस होता है, ये माइनस प्लस होता है, ये माइनस माइनस, ये प्लस माइनस, तो कौन से चतुर्थांश में होगा? माइनस है ये और ये प्लस है, तो कौन से चतुर्थांश में? दूसरे चतुर्थांश में होगा। कौन से? दूसरे चतुर्थांश में होगा। अब भैया इसकी बात अगर मैं करूं तो देखो भाई, ये प्लस प्लस, ये माइनस प्लस, ये माइनस माइनस, ये प्लस माइनस, कौन से चतुर्थांश में? पहला, दूसरा, तीसरा, कौन सा चतुर्थांश? तीसरे में। कौन से में? तीसरे चतुर्थांश में। अब भैया यक्स अक्ष पर, यक्स अक्ष पर किसी बिंदु y का निर्देशांक कितना होता है, है ना। अब चलो भैया नोट करना, दो पॉइंट नोट करना, नोट कर लेना भाई, दो पॉइंट कौन कौन से। एक पहला पॉइंट होता है यक्स अक्ष का निर्देश, यक्स अक्ष पर y का निर्देशांक, y का निर्देशांक क्या होता है? y का निर्देशांक हमेशा जीरो होता है, है ना। और दूसरा क्या भैया, y अक्ष पर, y अक्ष पर x का निर्देशांक, x का निर्देशांक क्या होता है बाबू? तो x का निर्देशांक बराबर कितना? जीरो होता है। देख लो एक बार सभी लोग, है ना। तो x अक्ष पर y का निर्देशांक क्या हुआ? जीरो होता है बाबू। क्या होता है? जीरो। सारी चीजें मैंने आपको पढ़ाई हैं, सारी चीजें मैंने आपको पढ़ाई हैं बेटा। जो नाइन्थ वाले बच्चे होंगे, ऐप में पढ़ रहे होंगे, वो देख रहे होंगे कि विद कॉन्सेप्ट कितने बढ़िया से पढ़ाया जा रहा है। और मुझे नहीं लगता कि जितना उनको पढ़ा दिया गया है, है ना, उसमें कहीं भी कोई समस्या आएगी या उनको कोई भी पेपर में समस्या होगी। नाइन्थ टेंथ का भी पेपर आराम से कर सकते हो नाइन्थ वाले, है ना, कंफर्म हो एकदम बढ़िया से, है ना। चलो भैया अब आगे अगला सवाल देखो भैया क्या है, तीन दो और भैया तीन दो, मान लो माइनस तीन दो और तीन दो दोनों अवस्थित हैं। चलो भैया देख लो, एक ठो किस में आएगा, एक ठो पहले चतुर्थांश में आएगा तीन दो, और भैया एक ठो कौन सा आएगा, माइनस तीन दो दूसरे चतुर्थांश में आएगा। अब आगे देखो कौन से में आएगा, यक्स अक्ष पर कभी नहीं, क्योंकि देखो चतुर्थांश में आ रहा है, अक्ष तो ये है ना, ये वाई है, ये यक्स है, तो कोई अक्ष में तो आ नहीं रहा है ना। वाई अक्ष पर ये भी गलत, यक्स अक्ष के एक और, ये यक्स अक्ष है, ये यक्स अक्ष है, है ना, ये यक्स डैश है, ये क्या है, यक्स है, ठीक है ना। तो यक्स अक्ष के एक और, यक्स अक्ष के दोनों ओर, तो भैया मुझे एक बात बताओ, यक्स अक्ष के एक ही ओर ना स्थित हैं, यक्स अक्ष के एक ओर ऊपर ही ना स्थित है, नीचे तो है भी नहीं। तो आंसर क्या कर सकते हैं, आंसर नंबर इज क्या कर सकते हैं, answer number C is the correct answer. अब अगला सवाल देखेंगे भैया, अब अगला सवाल देखेंगे, दो अक्षों के प्रतिच्छेदी बिंदु को क्या कहते हैं? तो ये दो अक्ष हैं, एक यक्स है दूसरा वाई है, दोनों का प्रतिच्छेदी बिंदु क्या होता है? मूल बिंदु कहलाता है। क्या कहलाता है? मूल बिंदु। इसका निर्देशांक होता है जीरो जीरो, है ना, क्या होता है? जीरो जीरो होता है। अगला देखो सवाल सैंतालीस नंबर, चार माइनस तीन किस चतुर्थांश में है? तो अगर देखूं तो ये हो गया बच्चों, ये हो गया बच्चों, ये हो गया चार और माइनस तीन, इसका चिन्ह क्या आ रहा है? प्लस आ रहा है, इसका चिन्ह माइनस। मैंने क्या बताया बच्चों, ये होता है प्लस प्लस, ये होता है माइनस प्लस, ये होता है माइनस माइनस, ये होता है प्लस माइनस। पहला और दूसरा कौन सा चतुर्थांश दूसरे में आ रहा है, तो ये किसमें स्थित होगा? दूसरे में। अब आगे देखो भैया, अब आगे देखो बच्चे, है ना, आगे देखो, अच्छा आगे देखो बच्चों, ये थोड़ा सा ये माइनस प्लस कह रहा है ना, ये क्या हो गया बच्चे, ये प्लस है ये माइनस है, तो ये प्लस और माइनस किसमें है? चौथे में है ना, तो प्लस और माइनस चौथे चतुर्थांश में होगा। बच्चों थोड़ी सी गलती, लेकिन आप लोग हैं तो सुधार तो लेंगे ही लेंगे, है ना, वैसे भी मैं सुधार दिया हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। छह दस की कोटि क्या होती है? एक भुज होता है, एक भुज होता है, दूसरी कोटि होती है, है ना, दूसरी कोटि होती है। तो भुज क्या होता है? यक्स, वाई क्या होता है? कोटि। तो ये होता है निर्देशांक, ये होता है भुज, ये हो गई कोटि, तो कोटि कितनी हो गई? वाई बराबर दस, मतलब कोटि क्या हुई? दस। कोटि कह लो चाहे लंगोटी कह लो, बात एक ही है। तो चलो भैया, है ना, अब आगे बढ़ते हैं। मूल बिंदु के निर्देशांक, मैंने कहा जहां पे यक्स अक्ष और वाई अक्ष दोनों कटे वो क्या हो गया? मूल बिंदु। और मूल बिंदु का निर्देशांक हमेशा क्या होता है? जीरो जीरो होता है, है ना, क्या होता है? जीरो जीरो होता है। अब आगे देखो, अंतिम सवाल है आज का भैया, सारी चीजें बता दी गई पाठ एक से लेकर क्या भैया पाठ तीन तक, अध्याय एक से लेकर अध्याय तीन तक पूरे के पूरे सवाल खत्म हो गए, ठीक है ना। वाई अक्ष से तीन पाँच की दूरी क्या होगी? अब भैया मैंने आपको बताया है, वाई अक्ष से दूरी कभी कह दे, वाई अक्ष से दूरी कह दे तो सीधे लिखेंगे यक्स का निर्देशांक, क्या? यक्स का निर्देशांक बेटा। और अगर कभी कह दे यक्स अक्ष से दूरी, यक्स अक्ष से दूरी, तो भैया क्या होता है? वाई का निर्देशांक होता है, क्या? वाई का निर्देशांक होता है। तो भैया समझ जाओ क्या समझना है, क्या समझना है बाबू, है ना। तो क्या होगा, तो यक्स अक्ष का, वाई अक्ष से दूरी यक्स का निर्देशांक, तो क्या है, वाई अक्ष से बिंदु की दूरी क्या होगी, मतलब वाई अक्ष से दूरी पूछ रहा है, तो क्या होगा, यक्स का निर्देशांक, यक्स का निर्देशांक तीन होगा, वाई का निर्देशांक पाँच। तो भैया किसका, वाई अक्ष से दूरी पूछ रहा है, तो यक्स का निर्देशांक कितना है, तीन। Then the correct answer is C. तो बच्चों ये रहे आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, क्या महत्वपूर्ण पचास सवाल जो कि आपके एग्जाम के लिए होने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही लाजवाब।
बच्चों हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और शानदार से सेशन को देखते रहिए। बच्चों लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि 50 क्वेश्चन बहुत मेहनत से तैयार किए जाते हैं और बहुत मेहनत से पढ़ाए जाते हैं, ठीक है ना बच्चों। और बहुत मेहनत से आप लोग भी पढ़ते हैं, ऐसा नहीं है, है ना, लेकिन लाइक सब्सक्राइब करने में क्या जाता है, है ना। लाइक ज़रूर करिएगा, है ना। मिलते हैं फिर अगले क्लास में, जिससे आप लोगों का भी भला हो सके, हमारा भी थोड़ा बहुत, अ, हौसला अफजाई होता रहे, ठीक है ना बच्चों। चलो भैया फिर चलते हैं, मिलते हैं फिर अगली क्लास में। सभी लोगों को बाय बाय।